की सुबह हफ्ते की शुरुआत करने जा रहे हैं। शुरुआत सीधा विदेशी बाजार के संकेतों के साथ जो कि पॉजिटिव नजर आ रहे हैं। एशियाई बाजार की शुरुआत आपके टीवी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, करीब 50 अंकों की बढ़त के साथ SGX Nifty में हरे निशान के साथ ट्रेड्स खुलते हुए हम देख रहे हैं सत्रह के आसपास वहां पर कामकाज आप देखेंगे। अच्छी बढ़त के साथ SGX Nifty की शुरुआत होती हुई जापान के बाजार निक्कई में भी हम देख रहे हैं 50 अंकों की मजबूती फिलहाल नजर आती हुई दिख रही है। हालांकि फ्यूचर्स की अगर बात करें, हम देख रहे हैं फिलहाल डाउ फ्यूचर्स में 100 अंकों की कमजोरी जरूर देखने को मिल रही है। शुक्रवार के ट्रेडिंग सेशन में अमेरिकी बाजार की अगर बात करें, लगातार तीन ट्रेडिंग सेशन से अमेरिकी बाजार में जो एक्शन है वो बिल्कुल कायम है। टेक्नोलॉजी हैवी काउंटर्स में जो मजबूती है उसी के दम पर हम देख रहे हैं Nasdaq में भी अच्छी तेजी के बीच कामकाज क्लोज होता हुआ दिखा, चाहे फिर डाउ हो, एस एन पी हो या Nasdaq हो, ग्रीन पैटर्न में हरे निशान के साथ मजबूती और action pack stock specific sessions वहां पर जरूर देखने को मिल रहे हैं। आइए विदेशी बाजार के संकेत, कमोडिटीज की चाल, बॉन्ड, क्रिप्टो करेंसी में क्या कुछ हो रहा है, सब कुछ विस्तार से एक बार समझ लेते हैं। बताने के लिए पूजा हमारे साथ जुड़ गई हैं। गुड मॉर्निंग पूजा, बताएं विदेशी बाजार ग्लोबल सेटअप फिलहाल एशियाई बाजार से तो अच्छी मजबूती है, अमेरिकी बाजार के मजबूती एक्शन के पीछे की वजह क्या रही? अच्छा, पूजा से फिर जुड़ने की कोशिश होगी। इस बीच अगर एशियाई बाजार की शुरुआत को अगर देखें, वहां पर अच्छी मजबूती आप देख पाएंगे। हांगकांग के बाजार चाहे फिर जापान और SGX Nifty की तरफ से हरे निशान के साथ ट्रेड हम देख रहे हैं। वहीं अगर अमेरिकी बाजार की बात करें तो वहां पर भी अच्छी क्लोजिंग हमने शुक्रवार के सेशन में देखी। इस बीच अगर कमोडिटी की बात करें, ओपेक प्लस की मीटिंग से ठीक पहले हम देख रहे हैं हल्की हल्की कमजोरी कच्चे तेल की चाल में नजर आती हुई आप देख पाएंगे। क्लियरली यहाँ पर हम देख रहे हैं US markets की अगर बात करें वहां पर एक्शन है। कच्चे तेल की चाल की अगर बात करें कमजोरी हावी हो रही है। एशियाई बाजार की शुरुआत जो है ठीक ठाक होती हुई यहाँ पर नजर आ रही है। और अगर अमेरिकी बाजार को थोड़ा सा डीप डाइव कर समझने की कोशिश करेंगे, छप्पन परसेंट कंपनियां जो है एस एन पी 500 की उन्होंने अपने रिजल्ट्स जो हैं वो डिक्लेयर कर दिए हैं और 73% कंपनियां जो हैं उन्होंने अनुमान से बेहतर नतीजे ईपीएस के फ्रंट पर यहाँ डिक्लेयर किए हैं। तो क्लियरली हम देख सकते हैं कि वहां पर जो रिजल्ट हैवी काउंटर्स हैं वहां अच्छी मजबूती है, रिजल्ट सीजन वहां पर अच्छा है जिसका एक इम्पैक्ट है जो कि सेशन में नजर आ रहा है। अमेरिकी बाजार तीन ट्रेडिंग सेशन से मजबूती जो है वो बिल्कुल दिखा रहे हैं। आ, हमने ये भी देखा कि अब तीनों इंडिसेस के साथ साथ स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन ज़्यादातर जो है टेक्नोलॉजी स्पेसिफिक काउंटर्स में नजर आए, क्योंकि टेक्नोलॉजी हैवी काउंटर्स के भी नतीजे आते हुए दिखे। और मोटे तौर पर अगर Nasdaq को देखें, नियरली हमने देखा 12.5% on a higher note from the month यहाँ पर ट्रेड जो है वो क्लोज होते हुए दिखे। और शुक्रवार के ही सेशन में करीब 2% की मजबूती के साथ Nasdaq में कामकाज हमने देखा। इनफैक्ट Nasdaq के साथ साथ अगर आप एस एन पी और डाउ को देखेंगे, करीब एक परसेंट चार सौ अंकों के आसपास की तेजी हमने दिन भर में डाउ में भी देखी। यूरोपियन बाजार की अगर बात करें, वहां पर भी शुक्रवार को दोपहर को जब वहां ट्रेड्स नजर आ रहे थे, बेस्ट मंथ यहां पर नवंबर 2020 के बाद जुलाई का महीना जो है वो यूरोपीय बाजार के लिए नजर आया। तो क्लियरली वहां से भी सेंटिमेंट्स जो है काफी पॉजिटिव।
कमोडिटीज में सोने चांदी की चाल को अगर देखेंगे वहां पर कुछ हद तक हम देख रहे हैं डॉलर और बॉन्ड यील्ड में जो कमजोरी है उससे हफ्ते भर में सोने में जो है बढ़त नजर आ रही है। करीब दो परसेंट की तेजी हमने विदेशी बाजार में देखी और घरेलू बाजार में भी ट्रेंड कुछ ऐसे ही नजर आ रहे हैं। डॉलर इंडेक्स में ऑफकोर्स एक फॉलिंग ट्रेंड है, 105 106 के लेवल्स हैं। वहीं US 10 year bond yield 2.6 percent पर है और साथ ही बिटकॉइन में चौबीस हजार डॉलर के ऊपर के लेवल्स जो हैं वो कायम हैं, तो इस पर भी खास तौर से हमें नजर रखनी होगी। लेकिन चलिए आगे बढ़ते हैं और विदेशी बाजार तो हमने समझा, संकेत जो है ऑन अ पॉजिटिव फ्रंट नजर आ रहे हैं, लेकिन संस्थागत निवेशकों ने क्या किया है, F I S D I S का एक्शन कैसा है वो एक बार देख लेते हैं। और लगातार अब एफ I S की सेलिंग इंटेंसिटी जो खत्म हुई है उसके बाद वापस खरीदारी लौटती हुई दिखी है, वो एक बड़ा पॉजिटिव नजर आ रहा है। एफ I S ने कैश मार्केट में शुक्रवार के सेशन में एक हज़ार छियालीस करोड़ की खरीदारी की है। डीआईएस की तरफ से जितनी एफआईएस जब सेलिंग उनकी दिख रही थी उतनी ही बाइंग डीआईएस की तरफ से नजर आ रही थी। अभी फिलहाल अगर देखेंगे हल्की सी ही एक नामात्र जितनी बिकवाली यहाँ पर नजर आ रही है, लेकिन डीआईएस की तरफ से भी अब भी यहाँ पर सेंटिमेंट्स जो हैं वो पॉजिटिव नजर आ रहे हैं। तो एफआईएस की खरीदारी वापस लौटी है, डीआईएस की तरफ से संकेतों पर खास नजर है। वायदा बाजार में अगर देखेंगे एफआईएस ने खरीदारी की है। कैश मार्केट में खरीदारी के साथ ही इंडेक्स फ्यूचर्स में 806 करोड़ की खरीदारी एफआईएस की तरफ से और इंडेक्स ऑप्शंस में करीब 2021 करोड़ की खरीदारी एफआईएस की तरफ से आती हुई दिख रही है। तो क्लियरली पॉजिटिव सेंटिमेंट्स संस्थागत निवेशकों की तरफ से भी आते हुए। आइए।